आज की ताजा ख़बर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए किंग्स 11 पंजाब ने गेल और राहुल की आतिशी पारी के धम पर कोलकाता नाइट राइडर्स को नौवे केट से हरा कर मैच जीत लिया है आईपी एल सीजन 11 में अश्विन की कप्तानी वाली किंग्स 11 पंजाब ने गेल और राहुल की तुफानी पारियों की मदद से कोलकाता को नौवे केट से हरा कर आसानी से मैच जीत लिया है लोकेश राहुल इस मैच में केवल 27 गेंदो उपर 60 रनों की तुफानी पारी खेल कर आउट हुए वहीं गेल ने 38 गेल में 6 चके लगाते हुए 62 रनों की नाबाद पारी खेली इस से पहले पहले एक 99 रनों के टारगेट का पीछा करने उतरी पंजाब की तीम को गेल और राहुल ने शांदार शुरूआद दिलाई थी लेकिन बारिश की वज़े से मैच को बीच में ही रोकना पढ़ा बारिश आने तक गेल और राहुल ने तुफानी अंदाज में बल्ले बाजी करते हुए 8.2 ओवर में 96 रन बना डाले थे वारिश के बाद मैच दुबारा शुरू होने के बाद पंजाब को 13 ओवर में 126 रन बनाने थे जो उन्होंने एक विकेट खो कर ही बना लिये कर दो